कबीर जी ने बहुत ही सही कहा है, करत करत अभ्यास ते जड़मति होत सुजान, रस्सी आवत जात ते सिल पर परत निशान। तो इस दोहे के साथ शुरू करते हैं आज का वीडियो। आप सबका बहुत बहुत स्वागत है मेरे चैनल Mumma's वर्ल्ड परम में। आज है दिन मंडे और दिन है Monday Motivation का। आज के Monday Motivation में हम बात करेंगे अभ्यास के बारे में, यानी Practice। ये अभ्यास या Practice होता क्या है? अभ्यास या Practice यानी एक चीज़ को बार-बार लगातार करना जब तक कि वो हमें आ ना जाए। हम सबने एक फेमस कोट सुना ही होगा that practice makes a man perfect. तो Practice करने से, अभ्यास करने से हम कोई भी कीर्तिमान हासिल कर सकते हैं। एक छोटा सा उदाहरण है, 2007 में क्रिकेट मैच चल रहा था इंडिया और ऑस्ट्रेलिया के बीच। ऑस्ट्रेलियन बॉलर ब्रैड हॉग ने सचिन तेंदुलकर को क्लीन बोल्ड कर दिया। ब्रैड हॉग तब नया था, नया प्लेयर था और सचिन तेंदुलकर जाने माने प्लेयर जिनका विकेट लेना अपने आप, आप में एक बहुत बड़ी बा-, बात है। ब्रैड हॉग बहुत खुश हो गया क्योंकि वो एक नया प्लेयर था और सचिन तेंदुलकर का विकेट लेना अपने आप में बहुत बड़ी बात है। तो वो चाहता था कि बॉल पे सचिन तेंदुलकर का ऑटोग्राफ ले ले और वो उस दिन को हर दिन के लिए अपने मेमोरी में, अपने यादों में रख ले। तो जब पवेलियन की ओर जा रहे थे सचिन तेंदुलकर, ब्रैड हॉग उनके तरफ गया और उन्होंने कहा कि क्या आप बॉल पे आज एक ऑटोग्राफ दे देंगे ताकि मैं इस दिन को, आज का दिन मेरे लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है, मैं बहुत खुश हूँ और मैं आज इस दिन को हमेशा के लिए अपनी मेमोरी में, यादों में रखना चाहता हूँ। तो सचिन तेंदुलकर ने कहा ठीक है। बॉल पर सचिन तेंदुलकर ने अपना ऑटोग्राफ दिया और लिखा, ये दिन तेरी ज़िंदगी में फिर कभी नहीं आएगा, यानी आज के बाद तू मेरा विकेट और कभी ले नहीं पाएगा। कितना कॉन्फिडेंस के साथ उन्होंने ये लिखा कि अगले जितने भी बार, करीबन 30 से 35 बार दोनों का क्रिकेट मैच में, आईपीएल में, वनडे में, अ, टेस्ट में एनकाउंटर हुआ, लेकिन एक बार भी ब्रैड हॉग ने सचिन तेंदुलकर का विकेट नहीं ले पाया। सचिन तेंदुलकर जब ये ऑटोग्राफ लिख रहे, दे रहे होंगे और ये लिख रहे होंगे कि ये दिन तेरी ज़िंदगी में फिर कभी नहीं आएगा, तो कितने कॉन्फिडेंस के साथ उन्होंने ये लिखा होगा। उसके बाद उन्होंने कितना Practice किया होगा कि अपने लिखे हुए बात पर अमल करें। तो फ्रेंड्स, Practice से कुछ भी हो सकता है। Practice करने पर कोई भी कीर्तिमान हम हासिल कर सकते हैं। पाब्लो पिकासो एक फेमस पेंटर जिन्हें कौन नहीं जानता, वो एम एफ हुसैन से भी बड़े पेंटर हैं। एक बार पाब्लो पिकासो न्यूयॉर्क के किसी स्ट्रीट पे जा रहे थे, किसी रास्ते पे जा रहे थे। एक महिला ने उन्हें पहचान लिया, भागते भागते उनके पास गई, अरे आप तो पाब्लो पिकासो हैं, बहुत बड़े फेमस पेंटर, सर प्लीज़ मेरे लिए कुछ बना दीजिए। और उन्हों, उस महिला ने पेंटर को, पाब्लो पिकासो को एक पेपर और एक पेन थमा दिया। पाब्लो पिकासो ने तीस सेकंड में कुछ बना दिया उस लेडी के लिए और कहा, lady this see this painting, this is the painting I have made for you and this worth fifty lakh. पचास लाख का ये पेंटिंग है, मैंने तुम्हें तुम्हारे लिए बनाया है, ये रखो। तो उस लेडी को यकीन नहीं हुआ, तीस सेकंड में कोई एक पचास लाख की पेंटिंग कैसे कोई बना सकता है। वो लेडी घर चली गई और वहाँ अपने उसने पता लगाया कि यह पेंटिंग कई गैलरी के मालिकों को दिखाया और पूछा, ये पेंटिंग का क्या वैल्यू है। तो गैलरी के मालिक ने कहा, अरे ये तो पाब्लो पिकासो का पेंटिंग है, इसका कम से कम पचास लाख वैल्यू है। वो लेडीज शॉक में आ गई, शॉक हो गई। वह सोचने लगी, कैसा पेंटिंग है, तीस सेकंड में पचास लाख। तो वह फिर वापस से पाब्लो पिकासो का पता लगाते हुए गई और पाब्लो पिकासो को ढूंढ ही निकाला और उसने पाब्लो पिकासो से कहा कि मुझे भी आप ये पेंटिंग बनाना सिखा दीजिए, ये तीस सेकंड में पचास लाख की पेंटिंग मुझे भी बनाना मुझे भी बनाना सीखना है, आप मुझे सिखा दो। तो पाब्लो पिकासो ने कहा, लुक लेडी, मैं ये पेंटिंग तो तुम्हारे तुम्हें बनाना सिखा दूँ, लेकिन ये तीस सेकंड की पेंटिंग बनाने में मुझे तीस साल लगे हैं। यानी तीस साल की Practice से वो इतना फाइन पेंटर बने हैं। फ्रेंड्स, Practice से क्या कुछ नहीं हो सकता। Practice से कहा गया है ना, कहो तो आसमान ज़मीन पर लाएं, बस ठानने की ज़रूरत है। मेजर ध्यानचंद, हॉकी के जादूगर। मेजर ध्यानचंद को हॉकी का जादूगर क्यों कहा जाता है? क्योंकि लोग कहते हैं कि उनके हॉकी स्टिक में कोई मैग्नेट लगा हुआ है। वो लोग कहते थे कि अरे ये तो वो इस तरह से हॉकी खेलते थे कि बॉल उनके हॉकी स्टिक के साथ चिपक जाता था। क्या वो कोई जादूगर थे? नहीं, उन्होंने Practice किया हुआ था। उन्होंने कितना Practice किया होगा कि वो लोग को, लोगों को लगता था कि बॉल हॉकी स्टिक के साथ चिपक गया है। वो रेलवे ट्रैक पटरी पर Practice किया करते थे। फ्रेंड्स, हम जब भी कोई सिंगर को सुनते हैं, लता मंगेशकर, किशोर कुमार या अरिजीत सिंह इस ज़माने के, या सोनू निगम, सुनते ही कैसा लगता है हमें कि हम सुनते रहें, वाह क्या गाना है, मैजिक। जब हम ए आर रहमान के कंपोजिशन को सुनते हैं, कैसा लगता है हमें, इट्स लाइक मैजिक। जब कोई बड़े प्लेयर क्रिकेट खेलते हैं या फुटबॉल खेलते हैं तो लगता है कि देखते ही रहें और वो अपना हेलीकॉप्टर शॉट या फिर अपना गोल वो ऐसे ही लगाते रहें।
लगता है ना कि मैजिक, जब कोई एक मैजिशियन अपना ट्रिक्स दिखाता है, अरे वाह क्या जादूगर है, क्या जादू दिखाया है उन्हें, हमें लगता है कि क्या मैजिक है। लेकिन फ्रेंड्स, असल में ऐसा मैजिक कुछ होता ही नहीं है। ये सब है कमाल है Practice का। ये सब जो अपने अपने क्षेत्र में, अपने अपने फील्ड में इतने बड़े ओहदे पर, इतने बड़े पोजीशन में है, ये सब इसलिए है क्योंकि उन्होंने बहुत Practice की। Practice के वजह से ही आज ये उस पोजीशन पे पहुँचे हैं। फ्रेंड्स, कबीर जी ने तभी तो कहा है, करत करत अभ्यास के जड़मति होत सुजान, रस्सी आवत जात ते सिल पर परत निशान। यानी अभ्यास से एक मूर्ख व्यक्ति भी बुद्धिमान बन सकता है। जिस प्रकार रस्सी के बारंबार आने जाने से कुएं पर, कुएं के पास रखे पत्थर पर, सिल पर निशान पड़ जाता है, ठीक उसी प्रकार एक मूर्ख व्यक्ति भी बार-बार निरंतर अभ्यास, परिश्रम से, अभ्यास से बुद्धिमान बन सकता है। इस संदर्भ में एक कहानी। एक बार एक बहुत बड़ी चट्टान, बादल, हवा और वर्षा बात कर रहे थे कि हम में कौन सबसे ज़्यादा ताकतवर है। चट्टान ने कहा, मैं सबसे ज़्यादा ताकतवर हूँ क्योंकि मैं चाहूँ तो हवा की गति को भी रोक सकता हूँ और बादल को भी बरस, बादल की गति को भी रोक सकता हूँ। यह सुनकर बादल ने और हवा ने मान लिया कि हाँ, हम सबके बीच तो चट्टान ही सबसे ज़्यादा ताकतवर है। इस पर वर्षा ने कहा, तुम ताकतवर हो सकते हो, लेकिन मैं भी कुछ कम नहीं, मैं चाहूँ भी तो तुम में दरार ला सकती हूँ। यह सुनकर चट्टान, बादल और हवा हंसने लगे। इस पर बारिश ने कहा, तुम्हें मेरी ताकत का अंदाज़ा नहीं, तुम्हें नहीं पता कि मैं क्या कर सकती हूँ। यह कहने के बाद वर्षा जोर से बरसने लगी। वह निरंतर बरसती रही, दो वर्षों तक बरसती रही। दो वर्षों के बाद जब हवा और बादल ने चट्टान से, चट्टान को देखा तो उन्होंने देखा कि चट्टान पर भी दरार पड़ चुकी थी। तो इस कहानी से हमें क्या सीखने को मिलता है? इस कहानी से हमें यह सीखने को मिलता है कि कठिन से कठिन लक्ष्य को भी प्राप्त किया जा सकता है अगर हमारा अभ्यास निरंतर हो। Continuous effort is necessary in order to achieve any goal. अगर हम निरंतर अभ्यास करें तो हम कोई भी कीर्तिमान हासिल कर सकते हैं। और जहाँ चाह है वहीं राह है। अगर हम एक चीज़ को ठान लें, चाह लें और उसे करने के लिए निरंतर अभ्यास करें तो हम वो ज़रूर हासिल कर सकते हैं। इसीलिए मैं हमेशा कहती हूँ, ऊपर वाले के आशीर्वाद के साथ, अपनों के प्यार के साथ, अपनी अच्छी और सच्ची लगन के साथ कर दिखाओ कुछ ऐसा कि दुनिया करना चाहे आपके जैसा। अगर आपको आज का वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। Thank you.